नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम देखेंगे what is canteen canteen क्या होती है। तो आप सभी लोग जानते हैं कि कैंटीन वो जगह है जहाँ पर हमें ब्रेकफास्ट से लेकर लंच तक और लंच से लेकर डिनर तक जो है सब कुछ मिलता है। फ्रेंड्स, माइंस में भी कैंटीन होती है और लगभग सभी माइंस में कैंटीन होती है और कुछ कुछ जगह जो है नाश्ते की चीज़ें मिलती है और कुछ जगह खाने पीने की सारी चीज़ें उपलब्ध होती है। फ्रेंड्स, माइंस में जो कैंटीन बनाई जाती है उसका क्या प्रावधान है, वो किस रूल्स रेगुलेशन के अकॉर्डिंग बनती है, यही सब कुछ हम इस वीडियो में देखेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, हम आपको बता दें कि कोल माइंस रूल 1955 जो है उसका रूल्स नंबर 64 बोलता है हमें कि प्रोविज़न ऑफ कैंटीन, कैंटीन का प्रावधान। इसका सब रेगुलेशन फर्स्ट बोलता है कि प्रत्येक माइंस जहाँ पर 250 पर्सनस या उससे अधिक ऑर्डिनरी एम्प्लॉय है तो उस माइंस में चीफ इंस्पेक्टर या अदर इंस्पेक्टर उस माइंस के मैनेजमेंट को कैंटीन बनाने के लिए कह सकता है। इसका सब रेगुलेशन सेकंड बोलता है कि चीफ इंस्पेक्टर या अदर इंस्पेक्टर जो है वो जगह बताएगा, उसी जगह पे जो है आपको कैंटीन बनानी है। यदि छोटी माइंस है और एक से ज़्यादा माइंस है पास पास में तो वो जो है उस माइंस के लिए आपको ग्रुप कैंटीन भी बना सकते हो। फ्रेंड्स, इसमें एक वर्ड आया ordinary employee. Ordinary employee means होता है कि पिछले कैलेंडर ईयर में जो व्यक्ति काम पे लगाए गए हैं उनका एवरेज निकालना है आपको। इसमें जो छुट्टी के दिन हैं या अदर कोई हॉलीडे है तो उसको निकाल के जितने व्यक्ति काम में लगाए गए हैं उसके हिसाब से जो है आपको 250 व्यक्ति होना चाहिए, 250 पर्सन्स। फ्रेंड्स, जो अगला एक्ट है वो बोलता है स्टैंडर्ड ऑफ कैंटीन। कैंटीन का स्तर क्या होना चाहिए, तो इसका सब रेगुलेशन फर्स्ट बोलता है कि आपको चीफ इंस्पेक्टर द्वारा बताई गई जगह पे जो है वहाँ पर आपको कैंटीन बनाना है। वो जो कैंटीन है आपका लेटरिन, बाथरूम, इंजन हाउस या कोई चीफ है या एस पदार्थ है, वहाँ से आपको 15 मीटर की दूरी पे जो है आपका कैंटीन होना चाहिए। इसके अलावा जो है आपका कैंटीन में लाइट होना चाहिए पर्याप्त मात्रा में और कैंटीन वॉश होना चाहिए, पुताई लिपाई सब कुछ होना चाहिए। यदि फीमेल्स है, उस माइंस में फीमेल्स वर्क करती है तो फीमेल्स के लिए जो है वो सेपरेट रूम होना चाहिए और उनका साफ़ सफाई अलग से होना चाहिए, स्किन होना चाहिए और जो है वो सिक्योर होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट बोलता है कि जो आपका कैंटीन का रूम है वो साल में एक बार उसकी पुताई होना चाहिए। यदि वहाँ पर फर्नीचर यूज होता है और फर्नीचर में पेंटिंग की जाती है तो तीन साल में एक बार जो है उस फर्नीचर की पेंटिंग की जाएगी। और कैंटीन जो है हर चार महीने में कैंटीन की पुताई होगी। इसके बाद सब रेगुलेशन नंबर सेकंड बोलता है कि आपका जो कैंटीन है वहाँ पर आपको वेस्ट वाटर या जो गार्बेज है कचरा है उसको नहीं रखना है। वो जो कैंटीन है ओनली कैंटीन के पर्पज़ से ही यूज की जाएगी। इसके बाद कैंटीन में ही रूल्स नंबर 66 बोलता है फर्नीचर एंड इक्विपमेंट्स। जो आपके फर्नीचर है वो पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए और आपका जो वाटर सप्लाई होता है वो पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए, एडिक्यूट सप्लाई होना चाहिए और आपका जो वाटर है वो ठंडा होना चाहिए। इसके अलावा साफ़ सफाई होना चाहिए आपके कैंटीन में। इसके अलावा जो फूड सर्वाइव करने वाले लोग हैं उनके कपड़े साफ़ सुथरे होना चाहिए। ये जो रूल्स है फ्रेंड्स, इसी में सब कुछ लिखा है कि आपको कैसा स्टैंडर्ड होना चाहिए। इसके बाद रूल्स नंबर 67 बोलता है हमें क्लीननेस, सफाई। जो कैंटीन है वो आपकी साफ़ सुथरी होना चाहिए। अगर कोई वहाँ पर बर्तन यूज होता है तो उसको धोने के लिए जो है गर्म वाटर का यूज होना चाहिए, जिससे आपका जो है क्लियर वाटर से आप धो सकें बर्तन को। इसके बाद रूल्स नंबर 66 बोलता है maintenance of canteen, provision of staff. जो आपका कैंटीन है उसमें कितने स्टाफ होना चाहिए। इसका जो सब रेगुलेशन फर्स्ट है वो बोलता है कि ऑनर, एजेंट या कैंटीन का जो इंचार्ज है वो डिसाइड करेगा कि कैंटीन में कितने पर्सन्स काम करने चाहिए। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि जो कैंटीन होती है इसमें मैनेजर का कोई रोल नहीं होता है। मैनेजर जो है इसको ना ही मैनेज करता है और ना ही इसके काम में जो है दखल अंदाजी करता है। मैनेजर से कैंटीन का कोई लेना देना नहीं है फ्रेंड्स। जो स्टाफ है वो सफिशिएंट मात्रा में होना चाहिए। जो आपको स्टाफ जो बांटते हैं आपका खाना, फूड, ड्रिंक या जो भी चीज़ें आपको कैंटीन में प्रोवाइड कराई जाती है उसके लिए एक कमेटी बनेगी। इस कमेटी का जो इंचार्ज होगा वो आपका ऑनर, एजेंट या फिर जो कैंटीन का मैनेजमेंट है वो हो सकता है। इसके बाद नेक्स्ट रूल बोलता है rules number 69 canteen managing committee. Canteen के लिए जो है एक कमेटी बनाई जाएगी जिसमें ऑनर, एजेंट या कैंटीन इंचार्ज है जो है इनकी हर 30 दिन में एक बार मीटिंग होगी कि कैसे काम किया जा रहा है। इसमें जो पर्सन्स एम्प्लॉय होंगे, यदि माइंस में 1000 व्यक्ति काम करते हैं या उससे ज़्यादा काम करते हैं तो जो है किसी भी हालत में पाँच से अधिक और दो से कम नहीं होंगे। फ्रेंड्स, जो इसमें व्यक्ति लेने हैं काम करने के लिए, या तो वो पाँच होंगे या दो होंगे, ना ही दो से कम होंगे और ना ही पाँच से अधिक होंगे। इसके बाद अगला रूल्स बोलता है rules number seventy price to be charge. जो आपका चार्ज किया जाएगा, आप जो भी खाने पीने का मटेरियल लेते हैं उस कैंटीन से, चाहे वो फूड हो या ड्रिंक हो, किसी भी चीज़ के मटेरियल जो है आपको उसके बेसिक रेट पे ही पे करना है। इसके अलावा जो प्रॉफिट है ना ही उसको प्रॉफिट को देना है और ना ही वो कैंटीन का इंचार्ज जो है आपसे प्रॉफिट ले सकता है। इसके अलावा जो है वहाँ पर काम करने वाले जो लोग हैं उनको समझने वाली लैंग्वेज में हिंदी, इंग्लिश या जो उनको समझ में आती है उस लैंग्वेज में आपको जो कैंटीन में चीज़ें हैं जो भी आप प्रोवाइड कराते हैं उसका एक चार्ट बना होगा। चार्ट के माध्यम से जो है लोग समझ सकते हैं कि क्या आपके कैंटीन में खाने पीने की चीज़ें हैं और उसका क्या प्राइस है। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो फर्नीचर है या इलेक्ट्रिसिटी, फर्नीचर या कोल, इसके अलावा जो सैलरी है उनकी, ये इंक्लूड नहीं होगा। उस फूड में जो है आपको ये सब चीज़ इंक्लूड नहीं की जाएगी। वो जो फूड सर्वाइव के लोग हैं इनका अलग से कोई चार्ज नहीं होगा। ये जो चार्ज है वो मैनेजमेंट के द्वारा ही दिया जाएगा और कैंटीन के जो काम करने वाले लोग हैं ये आपसे जो है खाने पीने का एक्स्ट्रा पैसा नहीं ले सकते हैं। इसके बाद रूल्स नंबर बोलता है सेवेंटी वन अकाउंट्स। इस रूल्स में बोलता है कि जो भी आपके कैंटीन में खर्चा हुआ हर बारह महीने में जो है आपको चार्टर्ड अकाउंटेंट को जवाब देना है और वो चार्टर्ड अकाउंटेंट चेक करेगा कि एक साल में जो है आपके मैनेजमेंट के द्वारा कितना खर्चा हुआ है। इसके अलावा अगर कैंटीन पहले बंद हो जाती है तो बंद होने के दो महीने के भीतर जो है आपका कैंटीन का पूरा अकाउंट चार्टर्ड अकाउंटेंट के द्वारा चेक होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, हमने देखा कैंटीन कैंटीन क्या होता है, ये कैंटीन कैसे काम करती है और माइंस में जो कैंटीन है इसका इंचार्ज कौन होता है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर हमारे ये वीडियो पसंद आए तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you friends.